हेलो गाइज, आज मैं आपको behaviourofnoun का ये फोर्थ पार्ट बताने जा रहा हूँ। चलिए इसको देखते हैं। और हर पार्ट आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, पूरी ग्रामर आपको आ जाएगी। देखिए ये है आपका फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में आप देखेंगे इसमें कुछ ऐसे नाउन्स दिए गए हैं जो हमेशा सिंगुलर में ही यूज होते हैं, ठीक, सिंगुलर वर्ब में ही यूज होते हैं। और एक बात और, इन वर्ड्स को आप एस लगा के प्लूरल नहीं बना सकते। अगर एस लगा के आप प्लूरल बना देंगे तो ये आपके सेंटेंस वर्ड्स ये गलत हो जाएंगे। देखिए ऐसे शब्द जिनको आप सिंगुलर में ही हमेशा यूज करेंगे। पोएट्री कविता, सीनरी प्राकृतिक दृश्य, ऑफ स्प्रिंग परिणाम, इशू मुद्दा, एब्यूज दुर्व्यवहार, स्टेशनरी लेखन सामग्री, एडवाइस सलाह, फर्नीचर फर्नीचर या चल सामग्री, इंफॉर्मेशन सूचना, लगेज, लगेज मीन्स क्या होता है, सामान, मशीनरी कल यंत्र, फिजिक्स भौतिक विज्ञान, कैवलरी घुड़सवार सेना, राइस चावल, फ्यूल ईंधन, मिसचीफ शरारत या बुराई, अल्फ़ाबेट वर्णमाला और बंटिंग ध्वज पट या झंडी, ठीक, हेयर बाल, इन्फेंट्री पैदल सेना, बेडिंग बिस्तर, ग्राम मीन्स ग्राम या चना। ये ऐसे वर्ड्स हैं जिनको आप हमेशा सिंगुलर में ही यूज करेंगे। एग्जाम्पल देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। I do not like poetries of Keats. मैं कीट्स एक लेखक है इंग्लिश के, आप जानते हैं। मैं कीट्स की कविताओं को पसंद नहीं करता हूँ। कविताओं को यहाँ पोएट्री में एस लगा करके बहुवचन बनाया गया है जो कि इनकरेक्ट है। करेक्ट क्या है? I do not like the poetry of Keats. I do not like the poetry of Keats, ये राइट है। तो आप यस लगा के इन शब्दों में एस लगा के आप बहुवचन नहीं बना सकते, इतना आप ध्यान रखिए। ये कुछ ऐसे शब्द हैं। अब नेक्स्ट देखिए example.
देखिए, the old furnitures were disposed of. Old furnitures, यहाँ पे यस लगाया गया है जो कि इनकरेक्ट है। करेक्ट क्या होगा? फर्नीचर वाज। ठीक। Next, the sceneries of the Himalayas are excellent. Himalaya की सीनरी जो है बहुत अच्छी है। तो यहाँ पे बहुवचन के रूप में यानी प्लूरल के रूप में यूज किया गया सीनरी को, यहाँ पे यस लगा दिया गया है, प्लूरल वर्ब बना दिया गया है एस लगा के, जो कि इनकरेक्ट है। करेक्ट क्या होगा? The scenery of the Himalayas is excellent. Scenery. Thanks for watching. आज आशा है कि आपको सब समझ में आया होगा, पसंद आया होगा।